हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं शेफ प्रमोद कुमार और आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा चैनल Celebrity Chef Pramod.
दोस्तों, मैं आपके लिए आज मेयोनीज़ का Recipe लेकर आया हूँ। बहुत ही इंटरेस्टिंग Recipe, अच्छी Recipe है और वीडियो में लास्ट तक बने रहें, बिना स्किप किए देखें, बहुत अच्छा Recipe है। पहले Plain mayonnaise बनाते हैं। उसके लिए मिल्क चाहिए आपको 100 ml और रिफाइंड ऑयल या तो olive oil 100 ml। Lemon कटी हुई ले लें, mustard powder या तो मस्टर्ड, डिजन मस्टर्ड, salt और शुगर थोड़ी सी। और आप मिक्सर का छोटा सा जार में आप 100 ml oil डाल दें इसमें। और जितना आपने ऑयल डाला 100 ml, उतना ही 100 ml इसमें मिल्क भी ऐड करें। आपको एक चीज़ ध्यान रखनी होगी, ये जो मिल्क है ये कोल्ड होनी चाहिए, ठंडी होनी चाहिए। और इसमें इक्वल डाल दें इसमें, और एक पिंच नमक, थोड़ी सी शुगर इसमें ऐड कर दें, और mustard powder या डिजन मस्टर्ड, मैंने यहाँ पे डिजन मस्टर्ड डाला हूँ, आप mustard powder का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसको अच्छे से बंद कर दें और इसको 10 से 15 सेकेंड घुमानी है, ज़्यादा नहीं, 10 सेकेंड से 15 सेकेंड घुमानी है इसे मिक्स मिक्सर में। आपका मेयोनीज़ बन करके तैयार हो जाएगा। आप देख सकते हैं ये मेयोनीज़ बन गया। और लास्ट में थोड़ा सा लेमन का जूस, 4-5 बूंद, ज़्यादा नहीं, डाल करके इसमें घुमा दें। तो इसका ग्लेजिंग जो है, ग्लेज और थिकनेस पन, ये आपका प्रॉपर मेयोनीज़ जो आप मार्केट्स में जो ख़रीदते हैं वो मेयोनीज़ आपका रेडी हो गया। आप देख सकते हैं ये मेयोनीज़ बन गया। ये Plain mayonnaise है। इसका बाद Mint Mayonnaise बनाएंगे। अभी तीन तरह का मेयोनीज़ बना रहे हैं आपका सामने। और ये देख सकते हैं बहुत ही अच्छा मेयोनीज़, एकदम मार्केट वाला मेयोनीज़ बन गया आपका, home made mayonnaise. अब इसको आप एक बॉल में डालते हैं। इसके बाद बनाते हैं Mint Mayonnaise. दोस्तों प्रोसेस सेम ही है जो आपने फर्स्ट में देखा। इसमें हम 100 ml oil, refined oil या तो फिर olive oil, गर्म नहीं होनी चाहिए, और 100 ml milk, cold milk liquid वाला इसमें आप ऐड कर दें। उसके बाद आप जो मिंट का फ्लेवर इसमें डालना चाहते हैं तो फ्रेश मिंट, पुदीने का पत्ता डाल दें, नमक डाल दें, स्वाद अनुसार नमक, और मिंट आप ज़्यादा करके डालें। आप, आप देख सकते हैं इसमें मैं मिंट यहाँ पे डाल दिया हूँ।
और इसमें थोड़ा सा ब्लैक पेपर, आप चाहे तो ब्लैक पेपर को स्किप भी कर सकते हैं। ये ब्लैक पेपर इसमें थोड़ी सी डाल दिया और सेम प्रोसेस से आपको इसमें मिक्स कर देनी है 10 से 15 सेकंड मात्र, मात्र 10 से 15 सेकंड इसमें मिक्सर में आप घुमा दें। ये मेयोनीज देख सकते हैं बहुत अच्छा बन गया आपका सामने। दोस्तों ये मेयोनीज का Recipe आपका आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा, शेयर करना ना भूलें। ये मेयोनीज आपका Mint Mayonnaise रेडी हो गया। आप चाहे तो मिंट को ज़्यादा डाल सकते हैं। अब इसमें एक बॉल में हमने डाल दिया और एक छोटे से मिंट का कली लेके इसको इसका ऊपर थोड़ा सा मैंने गार्निश कर दिया। ये आपका Mint Mayonnaise रेडी हो गया। इसके बाद हम बनाते हैं herbs mayonnaise. Herbs mayonnaise कैसे बनाते हैं आप आइए हमारे साथ। इसमें 100 एम एल olive oil मैंने डाला यहाँ पे और 100 M L cold milk, cold toned milk इसमें ऐड किया। इसके बाद आप इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल दें और एक टीस्पून भर के चिली फ्लेक्स डाल दें इसमें। अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी पसंद है तो थोड़ा सा ज़्यादा डाल दीजिए। मैं एक चम्मच का यहाँ पे यूज़ किया हूँ। और ब्लैक पेपर एक टीस्पून इस मेयोनीज में डाल दें। ये मेयोनीज थोड़ा सा स्पाइसी होगा और बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, एक बार ट्राई करिएगा, उम्मीद है अच्छा लगेगा। और oregano half teaspoon, rosemary half teaspoon और थाइम आप अगर आप चाहें तो डाल सकते हैं इसमें। और स्वाद अनुसार नमक और थोड़ी सी चीनी, एकदम थोड़ी सी। इसको पेस्ट कर दें मिक्स मिक्सर में 10 से 15 सेकंड मात्र, ज़्यादा नहीं। ये मेयोनीज आपका बहुत अच्छा मेयोनीज रेडी हो गया। ये मेयोनीज कैसा बना herbs mayonnaise ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को और शेयर करना ना भूलें। ये home made mayonnaise का Recipe आपके साथ शेयर कर रहे हैं हम लोग। और ऊपर से थोड़ी सी ऑर्गिनो या तो रोज़मेरी का गार्निश कर दें और मिंट लीफ। ये आपका perfect home made herbs mayonnaise ready हो गया। आपको कैसा लगा ये हमारा Recipe ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स ये तीन तरह का थ्री टाइप्स ऑफ मेयोनीज आपके साथ बहुत इजी तरीके से बनाए हैं और आपके साथ शेयर किया हूँ। उम्मीद है आपको ज़रूर अच्छा लगेगा। Thank you so much.